आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे Use Of Ago के बारे में। जैसा कि आपको मालूम है, Ago का हिंदी होता है पहले, पूर्व। Ago जो है वो आपका कैटेगरी से क्या है, Adverb है, यानी कि क्रिया विशेषण। तो जितना भी Ago का इम्पोर्टेंट यूज है वो मैं आज इस वीडियो में ज़रूर बताऊंगा आपको, तो आप वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो Ago क्या है कैटेगरी से आपका Adverb है। Ago का हिंदी होता है पहले, पूर्व। देखिए इसका यूज जो होता है ना वो पास्ट टेंस में होता है, ये पॉइंट आप याद रखिएगा। Ago का यूज पास्ट टेंस। अब बात करते हैं एक सेंटेंस की। देखिए, I came to Ara exactly 18 years ago, बिल्कुल सही। और सेकेंड जो आपका सेंटेंस है तो I have come to Ara exactly 18 years ago, बिल्कुल गलत, क्योंकि Ago का यूज जो होता है वो आपका पास्ट टेंस में यूज होता है, सिंपल पास्ट टेंस। तो ये तो आपका था प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, गलत हो गया। दूसरे पॉइंट को समझते हैं। Ago के बाद दैट का प्रयोग होता है, ना कि सिंस का। Ago के बाद दैट का प्रयोग होता है, ना कि सिंस का। It was 5 years ago that my grandfather died, ठीक है, चूंकि Ago के बाद किसका यूज हो रहा है, दैट का। It was 5 years ago since my grandfather died, बिल्कुल गलत, चूंकि देखिए यहाँ पे it was 5 years ago since my grandfather died है, तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, गलत हो गया, क्योंकि Ago के बाद दैट का यूज हुआ नहीं है, किसका यूज हो गया, सिंस का, इसलिए गलत है। तीसरा आपका है लेकिन Ago का प्रयोग नहीं रहने पर सिंस का प्रयोग होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा ये पॉइंट। लेकिन Ago का प्रयोग नहीं रहने पर, देखिए Ago का प्रयोग नहीं रहने पर सिंस का प्रयोग होता है, ठीक है। और इससे पहले मैंने आपको क्या बताया कि Ago के बाद दैट का प्रयोग होता है। यदि Ago मिसिंग होगा तो किसका यूज करेंगे, सिंस का। It is 5 years since my grandfather died, बिल्कुल सही है, चूंकि Ago नहीं है, Ago रहता तो आपका दैट का यूज हो जाता। It is 5 years that my grandfather died, ये आपका बिल्कुल गलत है। थर्ड पॉइंट है कि बैक, बी ए सी के बैक का प्रयोग Ago के अर्थ में किया जा सकता है। कुछ वर्ष पूर्व उनसे मेरी मुलाकात हुई, I met him some years back. तो तीन पॉइंट फिर से बढ़िया से समझ लेते हैं एक बार। Ago का यूज आपका होता है पहले पूर्व सिंपल पास्ट टेंस में। Ago के बाद किसका यूज होता है, दैट का प्रयोग। और Ago का प्रयोग नहीं रहने पर आप सिंस का यूज कीजिएगा, तो ये आपका हो गया Ago का यूज। इसे आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।